हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पंकज। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे टाइप्स ऑफ Pronouns, सर्वनाम के कितने प्रकार होते हैं और साथ ही उनका कुछ एग्जाम्पल देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आता है पर्सनल Pronouns, व्यक्तिगत सर्वनाम। अब व्यक्तिगत सर्वनाम में देखिए कौन-कौन से आते हैं। आई मीन्स मैं, यू मतलब तुम या आप, ही मतलब वह, यह लड़का के लिए यूज़ होता है, शी मतलब वह, यह लड़की के लिए यूज़ होता है, इट मतलब यह और वह जो कि निर्जीव वस्तु या जानवर के लिए यूज़ होता है, वी मतलब हम, दे मतलब वे। चलिए इसका कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर पर्सनल Pronouns के व्यक्तिगत सर्वनाम के एग्जाम्पल देखिए। I am a student, मैं एक छात्र हूँ। आई के लिए मैं। You are very talented, तुम बहुत प्रतिभाशाली हो या आप बहुत प्रतिभाशाली हैं। यू के लिए यहाँ पे तुम या आप यूज़ कर सकते हो। He is going to the office, वह कार्यालय जा रहा है। जा रहा है मीन्स लड़का है, उसके लिए ही का यूज़ किया गया है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। She loves to read books, वह किताबें पढ़ना पसंद करती है। करती है लड़की है, इसलिए यहाँ पे शी का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। It is a beautiful day, यह एक सुंदर दिन है या वह एक सुंदर दिन है, जो कि निर्जीव वस्तु है, इसलिए यहाँ पे इट का यूज़ किया गया है यह के लिए और वह के लिए। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। We are planning a trip, हम एक यात्रा की योजना बना रहे हैं। हम के लिए वी का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। They are playing in the park, way park में खेल रहे हैं। दे के लिए वे। तो ये था पर्सनल Pronouns, व्यक्तिगत सर्वनाम का एग्जाम्पल। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट Pronouns टाइप है पजेसिव Pronouns, अधिकारवाचक सर्वनाम। अब इसमें देखिए क्या क्या आता है। माय जो कि मेरा, मेरी, मेरे के लिए यूज़ किया जाता है।
योर जो कि तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारे के लिए यूज़ किया जाता है। हीज उसका, उसके लड़के के लिए यूज़ किया जाता है। हर उसकी, उसके लड़के के लिए यूज़ किया जाता है। इट्स इसका, इसके जो कि निर्जीव वस्तु के लिए यूज़ किया जाता है। आर जो कि हमारा, हमारी, हमारे के लिए यूज़ किया जाता है। देयर उनका, उनकी, उनके के लिए यूज़ किए जाते हैं। चलिए इनका कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। पॉजेसिव Pronouns का एग्जाम्पल देखिए। My book is on the table, मेरी किताब मेज़ पर है। मेरी, मेरा, मेरे के लिए माय। नेक्स्ट देखिए, your jacket is very stylish, तुम्हारी जैकेट बहुत स्टाइलिश है या आपकी जैकेट बहुत स्टाइलिश है। तुम्हारी, आपकी के लिए योर। नेक्स्ट देखिए, his car is parked outside, उसकी गाड़ी बाहर खड़ी है। लड़का के लिए हीज। चलिए नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, her bag is very heavy, उसका बैग बहुत भारी है, जो कि लड़की के लिए यूज़ किया गया है, इसलिए यहाँ पे हर है। नेक्स्ट देखिए, इट्स रूफ इज़ लीकिंग, इसकी छत टपक रही है। निजी वस्तु या जानवर के लिए इट्स का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, our project is almost complete, हमारा प्रोजेक्ट लगभग पूरा हो गया है। आर जो कि हमारा के लिए यूज़ किया जाता है। Their house is very big, उनका घर बहुत बड़ा है, उनके के लिए देयर। तो ये था पॉजेसिव Pronouns अधिकारवाचक सर्वनाम का एग्जाम्पल। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट Pronouns टाइप है रिफ्लेक्सिव Pronouns, निजवाचक सर्वनाम। इसमें देखिए कौन कौन से आते हैं। माई सेल्फ जो कि मैं स्वयं होता है, मीनिंग इसका। योर सेल्फ जो कि तुम स्वयं होता है, मीनिंग इसका। हिम सेल्फ वह स्वयं होता है जो कि लड़का के लिए यूज़ किया जाता है। हर सेल्फ होता है जो कि वह स्वयं होता है और लड़की के लिए यूज़ किया जाता है। इट सेल्फ होता है यह स्वयं होता है और इसको निर्जीव वस्तु के लिए यूज़ किया जाता है। आर सेल्फ होता है हम स्वयं के लिए। देम सेल्फ होता है वह स्वयं के लिए। अब चलिए इनका कुछ एग्जाम्पल देखते हैं।
रिफ्लेक्सिव Pronouns के कुछ एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे। I cook the entire meal myself, मैंने पूरा खाना स्वयं बनाया। देखिए मैंने जो है खाना स्वयं बनाया, उसके लिए माई सेल्फ और आई के साथ यहाँ पे माई सेल्फ का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, you Should take care of yourself, तुमको स्वयं का ख्याल रखना चाहिए या आपको स्वयं का ख्याल रखना चाहिए। यू के साथ हमेशा योर सेल्फ का यूज़ किया जाता है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे, he fixed the bike himself, उसने साइकिल स्वयं ठीक की। उसने साइकिल स्वयं ठीक की, उसने जो कि लड़का के लिए यूज़ किया जा रहा है इसलिए ही और ही के साथ यहाँ पे हिमसेल्फ का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, she wrote a letter herself, उसने पत्र स्वयं लिखा। किसने लिखा? लड़के ने लिखा, इसलिए शी है और शी के साथ यहाँ पे यूज़ होता है हर सेल्फ। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे, the cat cleaned itself, बिल्ली ने स्वयं को साफ किया। अब जो है निर्जीव वस्तु या जानवर के लिए इट का यूज़ किया जाता है और यहाँ पे कैट जो कि जानवर है इसलिए यहाँ पे इट सेल्फ का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, we built the tree house ourself, हमने पेड़ का घर स्वयं बनाया। हम लोग ने स्वयं बनाया तो वी के साथ हमेशा आर सेल्फ का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, they managed the event themselves, उन्होंने कार्यक्रम का प्रबंधन स्वयं किया। उन्होंने जो कार्यक्रम का प्रबंधन स्वयं किया तो यहाँ पे दे के साथ हमेशा देमसेल्फ का यूज़ किया जाता है। तो ये था रिफ्लेक्सिव Pronouns का एग्जाम्पल। चलिए नेक्स्ट टाइप देखते हैं Pronouns का। नेक्स्ट Pronouns टाइप है डेमोस्ट्रेटिव Pronouns, प्रदर्शनात्मक सर्वनाम। इसमें क्या क्या आता है देखिए, दिस का मतलब यह होता है, डैट मतलब वह होता है, दिस मतलब ये होता है, दोज मतलब वे होता है। अब चलिए इनका कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर डेमोस्ट्रेटिव Pronouns की एग्जाम्पल देखिए, this is my favourite book, यह मेरी पसंदीदा किताब है। जब आपके पास सामने कोई चीज़ रखी हो तो वहाँ पे दिस का यूज़ किया जाता है और वो सिंगुलर में हो तो। अब देखिए यहाँ पे लिखा है दीज फ्लावर्स आर ब्यूटीफुल, ये फूल सुंदर हैं। देखिए यहाँ पे बहुत सारे फ्लावर हैं और वो प्लूरल हैं, मतलब बहुत सारे हैं, तो यहाँ पे दीज का यूज़ किया गया है। अब नीचे देखिए That is an old building, वह एक पुरानी इमारत है। एक इमारत है और वो दूर में है, तो यहाँ पे डैट का यूज़ किया गया है। अब यहाँ पे देखिए बगल में उसके those people are my neighbours, वे लोग मेरे पड़ोस-, पड़ोसी हैं। अब देखिए यहाँ पे वो लोग मेरे पड़ोसी हैं, बहुत सारे हैं और दूर में हैं, तो यहाँ पे दोज का यूज़ किया गया है। तो इस चीज़ को समझ लीजिए यहाँ पे दीस और दीस में दीस का यूज़ कब किया जाता है, जब सिंगुलर हो, पास में हो, उसके लिए। दीस का यूज़ किया जाता है जब वो प्लूरल हो और बहुत सारे हो। डैट का यूज़ कब किया जाता है, जब वो सिंगल हो और दूर में हो। दोज का यूज़ कब किया जाता है, जब प्लूरल हो और दूर में हो। तो ये था डोमेस्टिक Pronouns का एग्जाम्पल। चलिए नेक्स्ट Pronouns के टाइप देखते हैं। नेक्स्ट Pronouns के टाइप है इंटरागेटिव Pronouns, प्रश्नवाचक सर्वनाम। अब इसमें देखिए कौन-कौन से आते हैं। हु जो कि कौन के लिए यूज़ किया जाता है, हुम जो कि किसे, किसको के लिए यूज़ किया जाता है, हुज जो कि किसका, किसकी, किसके के लिए यूज़ किया जाता है, वाट मतलब क्या के लिए यूज़ किया जाता है, विच कौन सा, कौन सी, कौन से के लिए यूज़ किया जाता है। अब चलिए इसका एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर इंटरोगेटिव Pronouns का एग्जाम्पल देखिए। Who is coming to the party, कौन पार्टी में आ रहा है, कौन के लिए हु। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, whom did you meet yesterday, तुमने कल किससे मुलाकात की, किससे के लिए हुम। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे, हुज पेन इज दिस, यह पेन किसका है, किसका है के लिए हुज। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, व्हाट इज योर नेम, तुम्हारा नाम क्या है, क्या है के लिए व्हाट। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, which movie do you want to watch, तुम कौन सी फिल्म देखना चाहते हो, कौन सी के लिए विच। तो ये था इंटरोगेटिव Pronouns के एग्जाम्पल। चलिए नेक्स्ट Pronouns के टाइप देखते हैं। नेक्स्ट Pronouns का टाइप है इनडेफिनिट Pronouns, अनिश्चितकालीन सर्वनाम। और इसमें देखिए कौन-कौन से आते हैं। एनीवन मतलब कोई भी, एवरीवन मतलब सभी, समवन मतलब कोई, नो वन कोई नहीं, एनीबडी कोई भी, समबडी कोई, Nobody मीन्स कोई नहीं, एनीथिंग मीन्स कुछ भी, एवरीथिंग मतलब सब कुछ, समथिंग मतलब कुछ, नथिंग मतलब कुछ नहीं। तो ये थे अनिश्चितकालीन सर्वनाम के एग्जाम्पल। और इसका आप सेंटेंस देखेंगे कि किस तरह से इनका सेंटेंस बनता है। यहाँ पर इनडेफिनिट Pronouns के एग्जाम्पल देखिए। Anyone can join the competition, कोई भी मुकाबले में शामिल हो सकता है। कोई भी मीन्स एनीवन का यूज़ कर सकते हैं। Everyone enjoyed the party last night, कल रात सभी पार्टी का आनंद लिया, सभी लोगों ने, इसलिए एवरीवन। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। Someone is knocking at the door, दरवाजे पर कोई खटखटा रहा है, कोई मीन्स समवन। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। No one came to the meeting on time, बैठक में समय पर कोई नहीं आया, कोई नहीं नो वन। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। Anybody can help with this task, इस काम में कोई भी मदद कर सकता है, कोई भी एनीबडी। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। Somebody left their umbrella here, कोई अपनी छाता यहाँ छोड़ गया, कोई समबडी। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। Nobody knows the answer to this question, इस सवाल का जवाब कोई नहीं जानता, कोई नहीं मीन्स नोबडी। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। Anything is possible if you put your mind to it, अगर तुम अपने मन से लगाओ तो कुछ भी संभव है, कुछ भी मीन्स एनीथिंग। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। Everything was ready for the event, आयोजन के लिए सब कुछ तैयार था, सब कुछ एवरीथिंग। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे। Something is bothering him lately, हाल ही में कुछ उसे परेशान कर रहा है, कुछ मतलब समथिंग। नेक्स्ट देखिए। Nothing can stop us now, अब हमें कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं मीन्स नथिंग। तो ये था इंडेफिनिट Pronouns के एग्जाम्पल। चलिए नेक्स्ट Pronouns के टाइप देखते हैं।
नेक्स्ट Pronouns के टाइप है रिलेटिव Pronouns, सापेक्ष सर्वनाम। इसमें देखिए कौन कौन से आता है। हु मतलब जो व्यक्ति के लिए, हुम जिसे, जिसे व्यक्ति के लिए, हुज जिसका, जिसकी, जिसके के लिए यूज़ होता है, विच जो वस्तु या पशु के लिए यूज़ होता है, डैट मतलब जो समान रूप से यूज़, यूज़ किया जाता है। फ्रेंड ये जो रिलेटिव Pronouns है ये इंट्रोगेटिव Pronouns प्रश्नवाचक सर्वनाम में भी यूज़ होता है। अब यहाँ पे रिलेटिव Pronouns में ये कैसे यूज़ किया जाता है, कैसे इसका सेंटेंस बनता है, ये देखते हैं। यहाँ पर रिलेटिव Pronouns के एग्जाम्पल देखिए। Who is that girl standing near the door, दरवाजे के पास खड़ी वह जो लड़की है वह कौन है, जो के लिए यहाँ पे हु का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, Whom did you invite to the party, party में जिसे तुमने आमंत्रित किया वह कौन है, जिसे के लिए यहाँ पे हुम का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है Whose book is this on the table, मेज पर यह पुस्तक जिसकी है वह किसकी है, जिसकी के लिए हुज। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, Which movie did you watch last night, कल रात जिस फिल्म को तुमने देखी वह कौन सी थी, जिसके लिए विच। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, That is the car which I was talking about, वह गाड़ी जो मैं बात कर रहा था वह वही है, जो के लिए डैट। तो ये था फ्रेंड रिलेटिव Pronouns का एग्जाम्पल। तो ये था फ्रेंड आज का वीडियो डिफरेंट टाइप ऑफ Pronouns, जितने भी Pronouns थे उसका एग्जांपल विद सेंटेंस के थ्रू मैंने आपको दिखाया इसमें। आई होप ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इसको पढ़िए समझिए और साथ ही मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि मैं आपके लिए इस तरह से वीडियो बनाता रहूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।